हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं कंचन शर्मा और आप सभी का फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल फूड लवर्स में। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं सर्दियों में बनने वाली सबसे स्पेशल गुड़ वाली चाय। तो जिन लोगों को सर्दियों के मौसम में तीन से चार बार चाय पीने की आदत है तो ये हेल्दी गुड़ वाली चाय बनाकर पी सकते हैं। तो जैसा कि आप सब जानते ही हैं, गुड़ की तासीर जो होती है गर्म होती है और सर्दियों में इसके सेवन के बहुत सारे जो है फ़ायदे होते हैं। तो आप ये चाय बनाकर पी सकते हैं और बहुत ही टेस्टी चाय है जो बनकर तैयार होती है। तो अब बारी आई है चाय बनाने की। तो ज़्यादातर लोगों की यही शिकायत रहती है कि गुड़ वाली चाय वो बनाते तो हैं, लेकिन उनकी जो चाय है वो फट जाती है। तो आज हम उनके लिए बिल्कुल सिंपल और सरल तरीके से जो है गुड़ वाली चाय की रेसिपी लेकर आए हैं। अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो आपकी चाय कभी भी फटेगी नहीं गुड़ वाली। तो आप चाय को दो तरीके से बना सकते हैं, या तो पहले आप पानी और गुड़ के साथ उबाल लीजिए, उसके बाद उसमें गर्म मिल्क डालिए। तो यहाँ पर मैं दूसरे तरीके से बता रही हूँ, तो चलिए देखते हैं किस तरीके से हम बनाते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम गैस पे एक पैन रख दिए हैं और अब हम इसमें डालेंगे मिल्क। तो हम चाय को इसी कप में सर्व करेंगे, तो हम इसी कप से मिल्क भी नाप कर लेंगे। तो यहाँ पर हम दो कप के लिए चाय बना रहे हैं, तो यहाँ पर हम इसी कप से एक कप मिल्क और ये तीन चौथाई कप मिल्क और डाल देते हैं। और अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हम तीन चौथाई कप पानी भी लेंगे। तो यहाँ पर मिल्क और पानी मिलाकर टोटल अढ़ाई कप हो गए हैं। तो हम यहाँ पर दो कप के लिए बना रहे हैं, लेकिन हम आधा कप जो है ज़्यादा ही लेंगे, क्योंकि जब हम चाय को उबालेंगे तो वो अढ़ाई कप से दो कप के जितना बच जाएगी। तो यहाँ पर हम मिल्क को उबाल आने रख देते हैं और जैसे ही इसमें उबाल आएगी हम सारी चीज़ें जो है इसमें ऐड करेंगे। तो बिना मिल्क में उबाल आए आप इसमें चाय पत्ती बिल्कुल भी ऐड नहीं करिएगा। चाय की अच्छी टेक्सचर के लिए हमें मिल्क में उबाल आने के बाद ही बाकी की जो चीज़ें हैं ऐड करनी होगी। तो यहाँ पर हमने चाय बनाने के लिए काउ मिल्क का यूज़ किया है, आप कोई भी मिल्क ले सकते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पर हमारे जो मिल्क में है अच्छे से उबाल आ चुकी है। तो अब हम सारी चीज़ें जो है ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हम दो कप के लिए चाय बना रहे हैं, तो हम छोटे स्पून से हम डालेंगे दो चम्मच चाय की पत्ती। तो यहाँ पर टू टीस्पून डाल दिए हैं टी पाउडर और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम यहाँ पर डालेंगे एक तेज़पत्ता। आप सोच रहे होंगे चाय में तेज़पत्ता, एक बार ज़रूर डालिएगा, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो यहाँ पर हम इसे तोड़ कर डाल दिए हैं और यहाँ पर हम एक चम्मच कद्दूकस किया हुआ अदरक डाल देते हैं। तो अगर आपको अदरक का फ्लेवर पसंद हो चाय में तो ही डालें, नहीं तो इसे स्किप कर सकते हैं। और इसे भी हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। और अब हम यहाँ पर दो हरी इलायची को पहले ही कूट कर रखी हूँ, आप देख सकते हैं। तो इसे भी हम डाल देंगे, इससे चाय में बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी। तो इसे हम डाल देते हैं और इसे भी हम मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर अब चाय को एक से दो मिनट के लिए और उबालेंगे।
तो देख सकते हैं चाय कितनी अच्छी लग रही है, इसका कलर भी बहुत ही अच्छा आया, आप देख सकते हैं। तो इसे हम ऐसे ही उबाल लेंगे एक से दो मिनट के लिए। चाय और भी गाढ़ी हो जाएगी इस तरीके से हम उबालेंगे तो। और इस तरीके से करछी से चलाते रहें, इससे चाय का जो कलर है निखर का आता है। तो देख सकते हैं कितनी अच्छी उबाल आ रही है हमारी चाय में। तो यहाँ पर हमें चाय को उबालते हुए दो मिनट हो चुके हैं। तो ये बिल्कुल तैयार हो चुकी है और ये अढ़ाई कप से दो कप की जितनी हो चुकी है। तो इससे ज़्यादा अब हम इसे नहीं उबालेंगे और यहाँ पर गैस का फ्लेम है जो बंद कर देंगे। और यहाँ पर हमने दो कप लिए हैं, तो इसमें हम डालेंगे गुड़। तो यहाँ पर हमने गुड़ का पाउडर यूज़ किया है। अगर आपके पास ढेले वाले गुड़ है तो इसे आप ग्रेट करके भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर हमने अपने स्वाद अनुसार एक एक चम्मच जो है गुड़ का पाउडर ऐड किया है। अगर आप ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो आप अपने अकॉर्डिंग बढ़ाकर डाल भी सकते हैं। तो यहाँ पर हम चाय को अब छान लेते हैं। चूँकि हमारा जो चाय है बहुत गर्म है तो ये गुड़ का पाउडर है जो इसे मेल्ट होने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगी, ये ईज़िली मेल्ट हो जाएगी तुरंत। तो देखिए इस तरीके से जो है हम छान लेंगे और इसे एक स्पून की सहायता से इस तरीके से मिक्स कर देंगे। तो चाय गर्म होने की वजह से ये ईज़िली जो है मेल्ट हो जाती है तुरंत, देख सकते हैं। तो ये हमारी चाय है जो गुड़ वाली बिल्कुल बनकर तैयार हो चुकी है। तो फ्रेंड्स कैसी लगी हमारी ये गुड़ वाली स्पेशल चाय की रेसिपी कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक कमेंट शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और मेरे ऐसे ही लेटेस्ट वीडियोज़ के अपडेट के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे मेरे वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर से एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।